हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम जो हमारी lucent computer की जो सीरीज चल रही थी 500 क्वेश्चन की टॉप की, तो ये Part-4 है। इससे पहले हम Part-3 कर चुके हैं, ठीक है। हर एक पार्ट में हम 50 क्वेश्चंस करेंगे। अगर आपने पहले के पार्ट नहीं देखे तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लीज़ उनको भी आप ज़रूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का जो हमारा Part-4 है। फर्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों के बहुत अधिक मात्रा का भंडारण कर सकता है कहलाता है। तो कंप्यूटर का वो हार्डवेयर कौन सा है जो आंकड़े यानी कि जो आपका डाटा है उसको आप स्टोर कर सकता है, उसको हम क्या बोलते हैं? मैक्सिमम स्टोरेज जो कर सकता है वो आप क्या क्या होती है? डिस्क और मैग्नेटिक टेप दोनों होती हैं, यानी कि चुंबकीय टेप और डिस्क दोनों होती हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ठीक है, magnetic tape and disc. Next है, कंप्यूटर हार्डवेयर जो सिलिकॉन का बना होता है आंकड़ों को बहुत अधिक मात्रा में भंडारण कर सकता है कहलाता है। तो आपको सिर्फ इतना बताना है कि कौन सा कंप्यूटर का हार्डवेयर है जो सिलिकॉन का बना होता है। तो कौन सा होता है वो सिलिकॉन का जो बना होता है वो होता है चिप, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जो चिप होती है आपकी किस चीज़ की बनी होती है, तो ये सिलिकॉन की बनी होती है। नेक्स्ट है, पेन ड्राइव है। पेन ड्राइव क्या है? तो पेन ड्राइव क्या है आपकी, एक तो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेमोरी। क्या बोलते हैं इसको? Electronic memory. Next question है, कैश मेमोरी, कैश मेमोरी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आप सभी को पता होगा जो कैश मेमोरी है आपकी, तो ये जो मेमोरी होती है आपकी किसके बीच में होती है, इसको सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए जो कैसे मेमोरी है ये किस किस के बीच में होती है आपकी, जो मेन मेमोरी है और सीपीयू है, इन दोनों के बीच में होती है आपकी, ठीक है। जो डाटा आप बार बार यूज़ कर रहे हैं उसको स्टोर करने के लिए हम कैश मेमोरी का यूज़ करते हैं, ताकि आपका जो एक्सेस टाइम है उसको आप कम कर सकें, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो कैश मेमोरी का प्रयोग किया जाता है मेमोरी व प्रोसेसर के बीच गति अवरोध को दूर करने के लिए, ठीक है। जो आपकी ये होता है मेन मेमोरी होता है और सीपीयू जिसको हम प्रोसेसर बोलते हैं, इन दोनों के बीच में होती है आपकी कैश मेमोरी, ठीक है। तो गति अवरोध को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आपकी वेरी एक्सपेंसिव होती है ये और फास्ट होती है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए दोनों। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में एक अनुप्रयोग से दूसरे अनुप्रयोग में सामग्री का अंतरण कहलाता है। तो इसका मतलब क्या है, a one application to another application data जो ट्रांसफर करते हैं आप, उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसके नाम में ही पता चल जाएगा आपको, डायनामिक डाटा एक्सचेंज, ठीक है। यानी कि एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन में आप डाटा जो ट्रांसफर करते हैं उसको क्या बोलते हैं? डाटा एक्सचेंज, ठीक है। उसके नाम में ही पता है डाटा एक्सचेंज।
नेक्स्ट है पेन ड्राइव है, तो अभी हमने बात की थी पेन ड्राइव आपकी क्या है, इलेक्ट्रॉनिक क्या है आपकी मेमोरी है। अब यहाँ पर ऑप्शन आपके अलग मिलेंगे, आपको बताना है कि हटाई जाने वाली द्वितीयक भंडारण इकाई, ठीक है, यानी कि जिसको आप हटा भी सकते हैं, क्या है, सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट है आपकी। नेक्स्ट है रजिस्टर्स जो होते हैं आपके उच्च गति स्मृति तत्व हैं जो स्थित होते हैं, तो कहाँ पर होते हैं आपके रजिस्टर्स, रोम और ईप्रोम में, ठीक है, रोम रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, क्या होते हैं ये आपके रोम में होते हैं, तो रोम की टाइप है आपकी ईप्रोम, ठीक है, और डबल ई प्रोम भी होता है। तो उसमें आपके क्या होते हैं, रजिस्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, टेम्परेरी स्टोरेज करते हैं किसका, डेटा का, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है, सबसे फास्टेस्ट होता है आपका रजिस्टर्स, ठीक है, सबसे फास्टेस्ट आपकी क्या है, ये रजिस्टर मेमोरी है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है reusable optical storage. Reusable optical storage का एक्रोनिम यानी कि शॉर्ट फॉर्म क्या है, इसको आपको बताना है। तो इसकी क्या है, सी डी आर डब्ल्यू यानी कि compact disk read and write, ठीक है, compact disk read and write. Next है कंप्यूटर का इनबिल्ट मेमोरी है। तो कंप्यूटर का इनबिल्ट मेमोरी होता है उसको क्या बोलते हैं, यानी कि जब कंप्यूटर को हम बनाया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है, तो तभी ये मेमोरी कंप्यूटर के अंदर आपकी क्या कर दी जाती है, डाल दी जाती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रोम, रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। इसी के अंदर आपके क्या होते हैं, आपके रजिस्टर्स होते हैं। और रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है आपकी, वोलेटाइल मेमोरी है, ठीक है। और ये आपकी क्या है, रोम की टाइप है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। और आपकी ये क्या है, सेकंड है ई प्रोम, ठीक है, इलेक्ट्रिकली, ठीक है, erasable programmable read only memory. तो ये आपको दोनों टाइप याद रखनी है इसकी रोम की, ये भी कई बार डेफिनेशन पूछ ली जाती है। नेक्स्ट है सीडी पर आप कर सकते हैं, तो सीडी पर आप क्या कर सकते हैं, तो अभी हमने बात की थी सीडी की फुल फॉर्म की, compact disc read and write, यानी कि आप क्या कर सकते हैं, पढ़ और लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, सी हो जाएगा, ठीक है। सी डी आर डब्ल्यू जो होती है इसका मतलब क्या होता है, रीड एंड राइट, यानी कि पढ़ना और लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फाइल को सेव कर कंप्यूटर बंद करने पर डाटा यथावत रहता है, यानी कि जब आप फाइल को सेव करते हैं और जो कंप्यूटर आप बंद कर देते हैं तो जो आपको डेटा है ऐसे का ऐसा रहता है, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं हम सेकेंडरी स्टोरेज में। तो रैम में आपको सभी को पता है कंटिन्यूस सप्लाई चाहिए होती है हमें डाटा रखने के लिए। जैसे ही आपकी पावर सप्लाई बंद हो जाएगी तो रैम में जितना भी डाटा है आपका क्या हो जाएगा, वो गायब हो जाता है। तो सेकेंडरी स्टोरेज में आपका डेटा ऐसे का ऐसा रहता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी का सबसे कम एक्सेस समय है? एक्सेस समय सबसे कम किसका है? ठीक है, ये एक्सेस समय के बारे में भी हम पूछ बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं किसका है सबसे कम, आपका कैश मेमोरी का। इन चारों में से सबसे कम किसका है? कैश मेमोरी का है। तो इसीलिए इसको हम फास्टेस्ट मेमोरी बोलते हैं और ये वेरी एक्सपेंसिव होती है। तो एक्सेस समय क्या है, जैसे आप बार-बार जो डेटा यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, आपने एक बार सर्च, एक मोबाइल का एग्जांपल ले लीजिए, आप गूगल में आप कुछ सर्च कर रहे हैं, आपने फर्स्ट टाइम सर्च किया तो उसको समय लगता है प्रोसेसर को एग्जीक्यूट करने में और आपको आउटपुट देने में, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप सेकंड बार उसको यूज़ करेंगे तो कैसे मेमोरी में वो डाटा स्टोर हो जाता है, ठीक है, तो वो कैसे मेमोरी से डायरेक्ट उठा के आपको दे देगा ताकि जो समय है आपका वो बच जाए, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं सबसे कम किसका होता है, कैश मेमोरी का। नेक्स्ट है, वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है। तो वर्चुअल मेमोरी का जो आकार होता है, साइज होता है, किस पर डिपेंड करता है? तो ये डिपेंड करता है आपका डिस्क स्पेस पर। जो आपका डिस्क का स्पेस है उस पर डिपेंड करता है वर्चुअल मेमोरी का साइज। अब हम बात करते हैं जो एक्सेस टाइम है वो होता क्या है। तो ये आपका क्या होता है, एक डिवाइस को डाटा और इंस्ट्रक्शन लोकेट करने और उन्हें सीपीयू को उपलब्ध कराना समय कहलाता है। तो इसी को हम बोलते हैं एक्सेस टाइम, ठीक है। एक डिवाइस होता है डेटा और इंस्ट्रक्शन लोकेट करने कि वो इंस्ट्रक्शन आपकी कहाँ पर है और उनको सीपीयू को उपलब्ध कराना क्या कहलाता है, आपका एक्सेस टाइम कहलाता है। तो ये आपको याद रखनी है डेफिनेशन, एक्सेस टाइम आपका क्या है। नेक्स्ट है, इनमें से सबसे तेज़ मेमोरी कौन सी है? तो इनमें से सबसे जो तेज़ मेमोरी है आपकी कौन सी है, रजिस्टर्स हैं। सबसे तेज़ मेमोरी आपकी कौन सी होती है, रजिस्टर्स होती है। उसके बाद आपकी कैश मेमोरी होती है, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखनी है, कई बार दोनों में से पूछ लिया जाता है। तो सबसे फास्टेस्ट आपकी रजिस्टर, फिर आपकी कैश। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर क्या है? पब्लिक डोमेन, तो इसके नाम में ही आपको दिखेगा पब्लिक, यानी कि जो पब्लिक के लिए हो पब्लिक डोमेन, ठीक है। तो इसको हम बोल लेंगे इंटरनेट पर मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर, ठीक है। इंटरनेट पर मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर को हम क्या बोलते हैं, public domain software. Next question करते हैं, किसी स्टोरेज मीडियम में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, यानी कि मैक्सिमम आप कितना डाटा स्टोर कर सकते हैं किसी स्टोरेज मीडियम में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसकी कैपेसिटी बोलेंगे, ठीक है, कि उसकी जो कैपेसिटी है वही स्टोरेज कैपेसिटी उसकी कितनी है, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे हम, स्टोरेज क्षमता।
नेक्स्ट है सी डी आर डब्ल्यू का पूरा नाम क्या है? तो अभी हमने किया था सी डी आर डब्ल्यू का पूरा नाम क्या है। इसको हम रीड एंड राइट भी बोलते हैं, compact disc read and write, या फिर इसको हम बोलते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, ठीक है। दोनों आप याद रखेंगे, जो भी आपको एग्जाम में दी हो दोनों में से आप मार्क करेंगे। नेक्स्ट है, जब पावर ऑफ कर दी जाती है तो यह मेमोरी अपने डाटा या कंटेंट खो देती है। तो कौन सी मेमोरी है आपकी, जब पावर ऑफ या बंद कर दी जाती है तो वो मेमोरी जो है अपने डाटा या कंटेंट को खो देती है, तो वोलेटाइल मेमोरी होती है, ठीक है, सबसे पहले तो। और वो क्या होती है आपकी अस्थायी, ठीक है, टेम्परेरी, ठीक है। तो डाटा खो देती है उसको हम क्या बोलते हैं, वोलेटाइल। और डाटा जो नहीं खोती है पावर सप्लाई बंद होने पर भी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन वोलेटाइल। नेक्स्ट है वह डाटा मेमोरी, वह डाटा जो मेमोरी में निर्माण के समय ही रिकॉर्ड किया गया हो, ठीक है, उसे प्रयोक्ता परिवर्तित या मिटा नहीं सकता, ठीक है। तो यानी कि क्या कर सकता है प्रयोक्ता, यानी कि जो यूजर होता है, वह डेटा, कौन सा डेटा होता है, जब आपके मेमोरी का निर्माण यानी कि मैन्युफैक्चर की जाती है तो उसी समय रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। तो उसको जो यूजर है ना तो उसको मिटा सकता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं केवल रीड, यानी कि आप केवल उसको रीड कर सकते हैं, ठीक है, उसको आप राइट नहीं कर सकते, ठीक है। केवल और केवल आप क्या कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, उसको आप दोबारा से इरेज करके राइट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है, यदि आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप कोई भी पीडीएफ लेना चाहते हैं, जब एक बार हमारे सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे तो मैं एक बार इकट्ठे आपके 500 क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा। इससे पहले की जो वीडियोज़ हम करते हैं डेली, तो उसकी भी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलती रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रैम अस्थायी मेमोरी है क्योंकि, रैम क्यों है अस्थायी मेमोरी, क्योंकि इसमें डाटा बनाए रखने के लिए लगातार पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है। जैसे ही पावर सप्लाई बंद तो उसका डाटा भी आपका गायब, यानी कि क्या हो जाता है, उड़ जाता है। तो रैम अस्थायी मेमोरी हम इसीलिए बोलते हैं टेम्परेरी मेमोरी। नेक्स्ट है, जब इसमें बिजली बंद हो जाती है तो भी मेमोरी के डाटा या कंटेंट जो होते हैं नष्ट नहीं होते। तो कौन से होते हैं आपके, वे सभी होते हैं। तो रोम की आपकी टाइप है ये तीनों जो अभी मैंने बताया था, ई प्रोम और डबल ई प्रोम, ठीक है। तो ये तीनों मेमोरी हैं जिसमें बिजली बंद हो जाए तो तब भी डाटा या कंटेंट जो है नष्ट नहीं होते। तो उपयुक्त सभी आपका आंसर होगा इसमें।
नेक्स्ट है, कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर पर किलोबाइट या मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है, तो एक बाइट क्या होता है? ठीक है, एक बाइट क्या होता है? तो एक बाइट किसके बराबर होता है आपका? एक बाइट होता है आपका one byte is equal to eight bits. ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? आठ द्विआधारी अंकों के बराबर। ठीक है, one byte is equal to eight bits. Next है, एक किलो बाइट बराबर होती है, तो एक जो किलो बाइट होती है आपकी किसके बराबर होती है? एक हज़ार चौबीस बाइट्स के। तो कौन सा ऑप्शन है आपका? बी आपका ऑप्शन है एक हज़ार चौबीस बाइट्स। तो ये डाटा जो आपके हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से ज़रूर आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट्स होते हैं? तो एक मेगाबाइट में पूछा गया आपका कितने बाइट्स होते हैं, तो देखिए आप एक मेगाबाइट किसके बराबर होती है आपकी एक हज़ार चौबीस किलोबाइट। और जो आपकी एक किलोबाइट होती है वो होती है दोबारा से एक हज़ार चौबीस बाइट। ठीक है, तो ये वैल्यू आप यहाँ पर रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक मेगाबाइट किसके बराबर हो जाएगी आपकी एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस बाइट। तो एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस आपका कितना होता है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो आपका डी आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, आठ बीटों के समूह को कहते हैं। आठ बीटों के समूह को क्या कहते हैं? अभी हमने किया था एक byte, one byte is equal to eight bits. Next है, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? कितने होते हैं आपके? आठ। कितने होते हैं? आठ। नेक्स्ट है, इनमें से कौन कंप्यूटर में प्रयुक्त अंक पद्धति है? ठीक है, कौन सा आपका अंक पद्धति है, नंबर सिस्टम है आपका कंप्यूटर में जो आपका यूज होता है, तो आपका बाइनरी भी है, ऑक्टल भी है, हेक्साडेसिमल भी है। तो तीनों आपके क्या हैं, आपके नंबर सिस्टम है जो कंप्यूटर में यूज़ होते हैं। तो उपयुक्त तीनों, अगर आप नंबर सिस्टम देखना चाहते हैं तो उसकी वीडियो मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूं, तो प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं, कंप्यूटर की प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, तो वहां पर आपको ये नंबर सिस्टम बहुत मैंने अच्छे से करवाया हुआ है। ठीक है, वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है, बिट क्या है? जो बिट है आपका यह क्या है? तो अभी हमने किया one byte is equal to eight bits. तो ये बिट होता क्या है? ठीक है, ये जो बिट होता है इसको हम क्या बोलते हैं? तो ये होता है कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई। ठीक है, सब smallest unit of computer memory.
नेक्स्ट है, कंप्यूटर में शब्द की लंबाई को मापा जाता है, यानी कि जो वर्ड लेंथ है हम कैसे मेजर करते हैं कंप्यूटर की, तो किसमें मेजर करते हैं, स्मॉलेस्ट यूनिट अभी हमने बात की थी, तो वो कौन सी है, बाइट। ठीक है, बाइट होती है आपकी स्मॉलेस्ट यूनिट, यानी कि बाइट स्मॉलेस्ट यूनिट तो होगी आपकी बिट से, लेकिन जो कंप्यूटर की जो वर्ड लेंथ है उसको हम किसमें मेजर करते हैं, बाइट में। नेक्स्ट है, कंप्यूटर मेमोरी की क्षमता को मापते हैं। जो कंप्यूटर मेमोरी है उसकी जो क्षमता है उसको हम कैसे मापते हैं, उसको हम मापते हैं बाइट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बिट का मतलब क्या है? जो हम बिट पढ़ रहे हैं भाई, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब क्या होता है, बाइनरी डिजिट। क्या मतलब होता है इसका, बाइनरी डिजिट को हम बोलते हैं बिट। नेक्स्ट है, कंप्यूटर, प्रत्येक कंप्यूटर की कीबोर्ड के प्रत्येक की एस्की होती है जिसका पूरा नाम क्या होता है। जो एस्की है इसका पूरा नाम आपसे पूछा गया है, तो ये होता है American standard code for information interchange, यानी कि बी ऑप्शन होगा आपका American standard for American standard code for information interchange. Very important है आपकी, बहुत बार पूछी गई है ये। नेक्स्ट है, यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए। नेक्स्ट है, कम सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की प्रास यानी कि रेंज, सुपर कंप्यूटर जो होती है उसकी जो वर्ड लेंथ होती है उसकी रेंज कितनी होती है, तो उसकी रेंज आपकी कितनी होती है, 64 बिट तक। कितनी होती है, 64 बिट तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में डाटा स्टोर करने तथा गणना के लिए किस नंबर सिस्टम का प्रयोग होता है। जो कंप्यूटर में हम डाटा स्टोर करते हैं या फिर कैलकुलेशन करते हैं, तो आप सभी को पता है आप जो डाटा इनपुट करते हैं तो वो आप अपनी लैंग्वेज में करते हैं, लेकिन जब उसको कंप्यूटर अपने आप लेता है तो प्रोसेस करता है तो कौन सी लैंग्वेज में करता है, वो करता है बाइनरी, यानी जीरो और वन की फॉर्म में करता है। नेक्स्ट है, पद एमबी का प्रयोग किया जाता है। जो एमबी होती है आपकी किसका प्रयोग किया जाता है, तो ये मेगा बाइट्स के लिए। नेक्स्ट है, 10 लाख बाइट्स लगभग होती हैं। जो 10 लाख बाइट्स हैं ये लगभग होती हैं मेगाबाइट, ठीक है, मेगाबाइट्स। एक मेगाबाइट में लगभग आपकी कितनी होती हैं, 10 लाख बाइट्स। तो अगर पूरी आप देखें तो दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर।
नेक्स्ट है, निम्न में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट कौन सा है? तो सबसे बड़ा यूनिट निम्न में से आपको बताना है। सबसे छोटा इनमें से केबी होता है यानी कि किलोबाइट, फिर आपका एमबी होता है मेगाबाइट, फिर आपका जीबी होता है गीगाबाइट। तो ये आपका ऑर्डर होता है, ठीक है। इन निम्न में से पूछा है तो निम्न में से सबसे बड़ा कौन सा है? जीबी यानी कि गीगाबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े से छोटे के क्रम में निम्न में से कौन सा सही है? ठीक है, बड़े से छोटे में पूछा गया है तो बड़े से छोटा सबसे बड़ा कौन सा है? अभी हमने किया तीन तो हम देख चुके हैं, जीबी सबसे बड़ा, फिर एमबी, फिर आपका केबी। ठीक है, तो ये होता है आपका ऑर्डर। इससे पहले हम क्वेश्चन में कर चुके हैं किलोबाइट, फिर उससे बड़ा एमबी और उससे बड़ा जीबी, और जीबी से भी बड़ा होता है आपका टेराबाइट। ठीक है, तो ये ऑर्डर आप देखेंगे कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है, तो डी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में केबी का सामान्यतः अर्थ होता है। तो केबी का क्या अर्थ होता है? किलोबाइट। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला कोड कौन सा है? प्रत्येक कैरेक्टर को विशिष्ट आठ बिट कोड के रूप में निरूपित किया करता है। ठीक है, यानी कि प्रत्येक कैरेक्टर को किसमें निरूपित, निरूपित का मतलब होता है डिनोट करता है। प्रत्येक ईच कैरेक्टर को वो किसमें डिनोट करता है? एट बिट में। ठीक है, किसमें करता है? एट बिट कोड में। तो उसको हम क्या बोलते हैं? यूनिकोड। उसको बोलते हैं यूनिकोड। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में एक निबल कितने बिट के निरूपित करता है? ठीक है, यानी कि एक निबल है जो वो कितने बिट को डिनोट करता है, तो वो करता है चार बिट को। ठीक है, एक निबल आपका किस कितने बिट के बराबर होता है? चार के। नेक्स्ट है, एक हल्का संवेदनशील डिवाइस, ठीक है, जो चित्रकारी मुद्रित पाठ अन्य छवियों को डिजिटल रूप में परिवर्तित करता है, कन्वर्ट करता है, तो वो आपका क्या होता है? स्कैनर होता है। स्कैनर आपका एक डिवाइस है जिसको आप फोटो या टेक्स्ट डाटा जो आपका होता है या फिर अन्य कोई भी इमेज है उसको क्या करता है? डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करता है। तो ये क्या होता है? स्कैनर होता है। तो स्कैनर तो आप फ़ोन में भी यूज़ करते हैं, तो कोई भी डाटा है आपको डिजिटल इमेज में कन्वर्ट करना है तो वो आपका स्कैनर होगा। नेक्स्ट है, कितनी पीढ़ियों में कंप्यूटर को वर्गीकृत क्लासिफाइड किया जा सकता है? तो कंप्यूटर की जो पीढ़ियां हैं वो कितने उसमें वर्गीकृत किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है पाँच में। किसमें किया जा सकता है ये? पाँच में।
Five generations of computer. Next है, कंप्यूटर में निम्न में निम्न सर्किट को मेमोरी डिवाइस के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो मेमोरी डिवाइस के रूप में कौन सा सर्किट आपका यूज होता है कंप्यूटर में? तो वो होता है आपका फ्लिप फ्लॉप। कौन सा होता है? Flip flop. नेक्स्ट है, कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है? तो सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो क्या होते हैं आपके? तो सॉफ्टवेयर जो होते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं ये आपके कंप्यूटर प्रोग्राम। नेक्स्ट है, लाइनक्स एक है, लाइनक्स क्या है आपका? आपका लाइनक्स पूछा गया है, क्या होता है ये? आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का एक नाम है, ओपन सॉफ्ट सॉफ्टवेयर होता है आपका, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है लाइनक्स, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो ये क्या है आपका? ऑपरेटिंग सिस्टम का एक नाम है। नेक्स्ट है, कैड का तात्पर्य है। तो कैड का क्या तात्पर्य है? कैड का मतलब क्या होता है? तो कैड क्या होता है आपका? कंप्यूटर एडेड डिजाइन, यानी कि आप कंप्यूटर की हेल्प से जो डिजाइन करते हैं, ठीक है, फिर आप उसको मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। यानी कि जो भी प्रोडक्ट का आपको डिजाइन बनाना है कंप्यूटर की मदद से, तो आप किसका यूज करते हैं? कैड का, ठीक है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है। जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है वो क्या है? जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है आपका क्या है? ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयुक्त, ओ, प्रयुक्त किया जाता है, यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग में, ठीक है। कौन सा सॉफ्टवेयर है आपका जिसमें, जिसको आप क्या करते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग में यूज करते हैं, तो वो आपका कौन सा है? तो आपका पेज मेकर भी है, वर्ड स्टार भी है और एम एस वर्ड भी है, ठीक है। तो तीनों के तीनों आपके क्या हैं? वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर हैं। तो ये थे आज की वीडियो के आपके फाइव फिफ्टी क्वेश्चंस। तो नेक्स्ट पार्ट में बाकी के फिफ्टी क्वेश्चंस हम करेंगे। तो इसी तरह से हम फिफ्टी क्वेश्चंस की जो आपकी हर एक पार्ट लेके आएंगे, जिसमें आपके जितने भी टॉप फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस हैं लूसेंट के, वो आपके कवर हो जाएंगे। आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए सभी के सभी क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो यदि आप इसी तरह के पार्ट्स पढ़ना चाहते हैं और तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। तो कई बच्चे कहते हैं सर हमें वीडियो को पता नहीं लगता, तो नोटिफिकेशन को आप जरूर ऑन कर ले। जो बेल आइकन है वहाँ पर आप ऑल को करेंगे तो जब भी वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये था आज की वीडियो में इतना ही। Thank you. Next part में मिलेंगे नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चंस के साथ।